नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube channel T V show videos में आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो प्लीज अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। आखिर क्यों टूटा jennifer winget और karan singh grover का रिश्ता? शायद हद से ज्यादा कुछ भी ठीक नहीं होता। jennifer winget और करण सिंह की लव स्टोरी जितनी मशहूर हुई थी, उतनी ही इस कपल के डिवोर्स की कहानी भी पॉपुलर हुई। हाल ही में जेनिफर ने डिवोर्स पर खुलकर बात की। सोनी टीवी के पॉपुलर शो बेहद में माया का एक डायलॉग था, हद से ज्यादा कुछ भी अच्छा नहीं होता, प्यार भी नहीं। इस शो में माया की भूमिका में jennifer winget नजर आई थी। वैसे तो ये बात हुई टीवी शो के कैरेक्टर की, लेकिन देखा जाए तो jennifer winget की रियल लाइफ में भी ये पंच परफेक्ट बैठता है, क्योंकि karan singh grover को लेकर jennifer winget की दीवानगी बेहद थी और उनसे अलग होने का इदारा भी बेहद था। ऐसे में हद से ज्यादा कुछ भी हो जाए, दीवानगी या फिर नफरत, कुछ भी अच्छा नहीं होता है। जेनिफर और करण के रिश्ते में भी ऐसा ही कुछ हुआ। jennifer winget ने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान अपने तलाक के बारे में खुलकर बात की। इस दौरान जेनिफर का दर्द साफ छलक रहा था। उन्होंने कहा, जब करण से तलाक हुआ तो ऐसा लगा जैसे मेरी जिंदगी ही खत्म हो गई हो, कुछ भी समझ नहीं पा रही थी मैं, मेरा साथ ही ऐसा क्यों हुआ? ये ख्याल अंदर से मुझे तोड़ रहा था। आखिर क्यों हमेशा मुझे ही इस रिश्ते के टूटने की वजह बनाया जाता है? जेनिफर ने आगे कहा कि उन्हें एक दिन ऐसा महसूस होने लगा कि अब वो इन सब चीज़ों को बर्दाश्त नहीं कर सकती, इसलिए सोशल मीडिया से दूर होना ही उन्होंने ठीक समझा। मालूम हो jennifer winget और karan singh grover की मुलाकात दिल मिल गए के सेट पर हुई थी। शो को दर्शकों ने काफी पसंद किया। जेनिफर और करण की जोड़ी भी सुपरहिट हो गई। इनकी केमिस्ट्री स्क्रीन पर आग लगाने लगी। उसी दौरान टीवी गलियारों में इनके रोमांस की खबरें फैलने लगी। वजह ये थी कि करण पहले से शादीशुदा थे, लेकिन जेनिफर के प्यार में करण ने अपनी वाइफ श्रद्धा को तलाक दे दिया। करण और श्रद्धा के तलाक की वजह बनी जेनिफर। मगर जेनिफर ने कहा कि श्रद्धा और करण से बीच पहले से ही कुछ ठीक नहीं था और उनकी शादी टूटने के कागार पर थी। जेनिफर के परिवार वाले और दोस्त बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि वो करण की दूसरी वाइफ बने।
लेकिन जेनिफर तो करण के प्यार में इस कदर पागल थी कि उन्होंने यहाँ तक कह दिया था, अगर भगवान भी धरती पर आकर इस शादी के लिए मना करेंगे तो वो नहीं सुनेंगी। तमाम परेशानियों को झेलते हुए साल दो हज़ार बारह में जेनिफर ने करण संग शादी कर ली। हालांकि शादी के कुछ वक्त बाद ही जेनिफर को ये महसूस हो गया कि उनका फैसला बिल्कुल गलत था। उन्होंने अपनी शादी को बचाने की पूरी कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हो पाई। इंटरव्यू के दौरान जेनिफर ने ये भी कहा कि करण के लिए वो बेहद खुश है और किसी प्रकार की कोई नाराजगी नहीं है उनके मन में, बस वो उन अच्छे पलों को याद रखना चाहती है जिसे उन्होंने करण संग बिताए हैं। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।